हेलो बच्चों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल में। बच्चों, यूपी सैनिक का रिजल्ट आ चुका है। रिजल्ट तो पहले ही आ चुका था, जो फाइनल आया था उसके बाद उसकी पहली लिस्ट आई थी, जो उसमें से कुछ बच्चों ने एडमिशन नहीं लिया होगा या किस किसी कारणवश एडमिशन नहीं हो पाया होगा। तो जो बचे हुए बच्चे होंगे, जैसे जो वेटिंग लिस्ट में होंगे, उनका नाम आ चुका है सेकेंड लिस्ट में। तो देखेंगे किस किस रोल नंबर का नाम यहाँ पे आया हुआ है सेकेंड लिस्ट में, और आगे भी लिस्ट आएगी कि नहीं इसकी भी जानकारी आप सभी को बता दी जाएगी। तो ध्यान से सुनिएगा, आप सभी को प्रोसेस कैसे देखना है, आपको अपने सेकेंड लिस्ट में नाम क्या-क्या चीजें लगेंगी, सब कुछ मैं आपको बताने जा रहा हूं। आपका एग्जाम कब हुआ था? 15 जनवरी को, ठीक है। तो आप ये बताइए कि 15 जनवरी को जो आपका एग्जाम हुआ था, पहला क्लास सिक्स्थ के लिए हुआ था, सेकेंड क्लास सेवन्थ, ठीक है, और थर्ड क्या हुआ था क्लास नाइन्थ के लिए। इसमें केवल बॉयज, ठीक है, यहां भी केवल बॉयज, यहां बॉयज एंड गर्ल्स दोनों के लिए, ठीक है। इतना सभी को पता है ना। जो फर्स्ट लिस्ट आई थी रिजल्ट की, उसमें मान चलिए 100 बच्चों का सिलेक्शन हुआ, ठीक है, 100 बच्चों का नाम आया, मतलब 300 बच्चे, जैसे मेडिकल होता है, इंटरव्यू होता है, सब कुछ ओवरऑल मिला के सभी बच्चे जो भी जिनका भी क्वालिफाइड हुआ, ठीक है, मिनिमम क्राइटेरिया पूरा किया, क्वालिफाई हुए। क्वालिफाई होने के बाद बच्चे क्या किए, मतलब उनका मेडिकल हुआ और इंटरव्यू हुआ, उसके बाद उसके बाद रिजल्ट आया कि कितने बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। तो बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनका मेडिकल हुआ है, इंटरव्यू देने गए, लेकिन सिलेक्शन नहीं हो पाया था फर्स्ट राउंड में, तो वेटिंग लिस्ट में रुके, मतलब वेटिंग लिस्ट में होंगे, तो उन्हीं का क्या है सेकंड लिस्ट में आया है। तो बच्चे जाकर अपना नाम जरूर चेक कर ले। साथ में क्या है, सेल्फ फाइनेंस सीट होती है ना, मतलब कि जो उसमें भी कंडीशन है कि आप मेरिट लिस्ट में हंड्रेड के अंदर तक होना चाहिए, तो आप सेल्फ फाइनेंस मतलब जो पैसे हैं, जैसे नॉर्मल फीस रहती है उससे डबल पैसे देकर आप एडमिशन ले सकते हैं। सेल्फ फाइनेंस की भी कुछ वहाँ पे सीटें होती है, उसके बारे में भी अभी आपको मैं बता दूंगा। तो करना क्या है, आप सभी को ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है, ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है। देखिए क्या करना है, आपको सर्च करना है आपको कि UP Sainik school, तो सबसे शुरू में captain Manoj Kumar Pandey UP Sainik school लिखकर आएगा। तो UP Sainik school का नाम बदल के ही कैप्टन मनोज कुमार पांडे Sainik school रख दिया गया, ठीक है। ये आपको सामने दिखेगा, ठीक है। अब जब आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए, इसको यहाँ पे जूम करेंगे, सबसे ऊपर में ही आपको दिख रहा होगा final result second list of entrance 2023-24 declared, ठीक है। तो इस पर हम क्लिक कर देंगे, ठीक है, ठीक है। जैसे देखिए हम क्लिक करेंगे तो ऐसा कुछ आपको दिखेगा, ठीक है, ऐसा कुछ आएगा। तो इसमें देखिए क्या है, एडमिशन 2023-24 ये लिखा हुआ है, click here to download entrance final result 2023 second list. हमको सेकेंड लिस्ट चाहिए तो इस पर हम क्लिक कर देंगे, ठीक है, इस पर हमने क्लिक कर दिया, ठीक है। क्लिक करने के बाद आपको ऐसा कुछ दिखेगा, देखिए द्वितीय सूची यानी सेकेंड लिस्ट आई है।
वही सब लिखा हुआ है कि जो यहाँ पे अनुक्रमांक माने जो रोल नंबर दिया गया है उनका सेकंड लिस्ट में मतलब UP SAINIK SCHOOL के लिए सिलेक्शन हो गया। UP SAINIK SCHOOL कहाँ है? लखनऊ में, लखनऊ में है ना, ठीक है। तो उसका सिलेक्शन हो चुका है। तो उनको कब तक? 31 मार्च 2023 को प्रातः 9 बजे तक उपस्थित होना है, ठीक है। तो ये देखिए रोल नंबर लिखे हुए हैं, क्लास नाइन्थ बालिका मतलब गर्ल्स की बात करें तो क्या है, देखिए रोल नंबर अपना देख सकते हैं आप कि इस रोल नंबर का क्या सिलेक्शन हुआ है। तो 31 मार्च तक जाके आप एडमिशन अपना करा लें, ठीक है। और एक नोट यहाँ पे लिखा हुआ है, अनुक्रमांक 907162 का जाति और निवास प्रमाण पत्र जमा करने पर ही मान्य है, ठीक है, ये लिखा हुआ है। अब न, क्लास नाइन्थ बालक, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है स्ववित्त पोषित शुल्क, ठीक है। स्ववित्त पोषित शुल्क क्या होता है, मतलब सेल्फ फाइनेंस्ड जो सीट होती है अलग से ना, सेल्फ फाइनेंस सीट के लिए ये तीनों का सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। जैसे टॉप हंड्रेड में मेरिट लिस्ट में है लेकिन उतनी मान के चलिए सीटें ही नहीं है, ठीक है। तो क्या है बाकी बच्चों का जैसे नॉर्मल वहाँ रिजर्वेशन में उस हिसाब से सिलेक्शन हो गया, लेकिन कुछ बच्चे बच जाएंगे तो अगर मेरिट में हंड्रेड के अंदर है और अपना मतलब जो सेल्फ सेल्फ क्या फाइनेंस कैटेगरीज जाना चाहते हैं तो उनका क्या है जा सकते हैं, ठीक है। फीस थोड़ी उनकी ज़्यादा लगती है। क्लास सेवन्थ के लिए बात करें, जनरली क्या होता था क्लास सिक्स्थ और क्लास सेवन्थ और नाइन्थ में एडमिशन होता था, इस बार क्लास सिक्स को भी ऐड कर दिया गया था, ठीक है। क्लास सेवन्थ के लिए बात करें बालक का, देखिए तो यहाँ पे लिस्ट है, पूरी लिस्ट आप सभी को दिख गई। क्लास सिक्स के लिए भी यहाँ पे लिस्ट है, तो इस तरीके से आप यहाँ जाकर देख सकते हैं। और आपको मैं और दिखा देता हूँ, देखिए अब यहाँ पे जाएंगे तो और लिस्ट क्या आने वाली है, आगे की लिस्ट आएगी। अगर इनमें से मान चल कि कोई किसी बच्चे ने एडमिशन ही लिया, क्लास सीट खाली है और सेल्फ सेल्फ फाइनेंस्ड की भी तो अभी लिस्ट आने वाली है ना, तो जो सीटें अगर मान के एडमिशन लिए तो थर्ड लिस्ट भी आ सकती है। डियर पेरेंट्स नहीं, डियर एप्लीकेंट्स, द क्या final result for self finance seat is respect to class six and class seven, six और सेवन डिक्लेयर आफ्टर, हाँ इकतीस मार्च के बाद आपकी जो सेल्फ फाइनेंस की सीट है वो डिक्लेयर होंगी, ठीक है। क्लास सिक्स और सेवन की बात हो रही है ना, सिक्स और सेवन की, नाइन्थ वाली तो आ चुकी है। स्ववित्त पोषित का मतलब ही सेल्फ फाइनेंस होता है, याद रखिएगा। तो इतनी चीजें आ गई है और, और इसमें भी मान के सिलेक्शन नहीं हो तो नेक्स्ट राउंड में नेक्स्ट लिस्ट जब आएगी तो बच्चों का सिलेक्शन हो सकता है, उम्मीद आप सभी रखिए। अगर आप Sainik school 2024 की तैयारी करें नेक्स्ट ईयर के लिए तो हमारे सैनिक अल्फा बैच ज्वाइन करके बहुत ही अच्छे ढंग से आप तैयारी कर सकते हैं। इसमें आपको complete video lectures, exercise question, chapter wise test और टेलीग्राम की सुविधा मिलेगी। बहुत ही अच्छे ढंग से बच्चों की तैयारी कराई जाती है। अर्जुन बैच अभी आपका एग्जाम 29 अप्रैल को होने वाला है, ठीक है, उनतीस अप्रैल को नवोदय विद्यालय क्लास सिक्स का एग्जाम होने वाला है। अब लगभग एक महीने समय बचे हैं, ठीक है। तो आप अपनी तैयारी को अंतिम मुकाम देना चाहते हैं बहुत ही अच्छी ढंग से, तो आप अर्जुन बैच ज्वाइन करके बहुत ही अच्छे ढंग से तैयारी कर सकते हैं। इसमें आपको प्रॉपर, सबसे जरूरी चीज़ प्रॉपर गाइडेंस दिया है किस तरीके से आपको नवोदय विद्यालय में सिलेक्शन लेना है। वीडियो लेक्चर्स, पढ़ाई, chapter wise test, exercise question, सब कुछ उसके अंदर आपको मिलेंगे, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप की भी सुविधा है। नवोदय अल्फा नेक्स्ट ईयर, यानी जो बच्चे अभी क्लास फोर्थ में है, नेक्स्ट ईयर के लिए नवोदय विद्यालय की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए हमारा नवोदय अल्फा बैच है, ठीक है। अब एग्जाम नज़दीक है तो सबसे ज़रूरी मॉडल पेपर हो जाते हैं। Model paper same to same जैसा आपका प्रश्न पेपर आता है उसी तरीके से तैयार किए जाते हैं, ठीक है। तो model paper, 50 model paper Hindi medium English medium दोनों में उपलब्ध है, ठीक है। तो आप इनरोल कर सकते हैं अभी और अपनी तैयारी स्टार्ट कीजिए, क्योंकि अब समय कहाँ रह गया बताइए ना। मॉडल पेपर सॉल्व कीजिए, मॉक टेस्ट सॉल्व कीजिए, लास्ट समय में बहुत ज़्यादा आपके लिए, और दो घंटे में ही सॉल्व करने का प्रयास करने, क्योंकि दो घंटे का पेपर आता है, ठीक है। दो घंटे का आपका पेपर होता है। पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा मॉडल पेपर तो वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा, सिलेबस के अनुसार क्वेश्चन होंगे, ठीक है। मतलब बच्चों का रिजल्ट बहुत अच्छा रहा है, मॉडल पेपर जिन्होंने भी लिया है और बहुत अच्छे से पढ़ाई की है उनका रिजल्ट, क्योंकि सब कुछ कवर हो जाता है उसमें। चार हज़ार क्वेश्चन, मतलब पचास मॉडल पेपर, एक क्वेश्चन पेपर में अस्सी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, पेपर में अस्सी क्वेश्चन आते हैं, पचास मॉडल पेपर, चार हज़ार क्वेश्चन, फिर कुछ भी नहीं बचता, ठीक है। मॉक टेस्ट बात करें, दस मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट की जरूरत इसमें क्या है, टाइमिंग के हिसाब से आपका टेस्ट होता है, दो घंटे के हिसाब से पेपर तैयार किए जाते हैं आपके, ठीक है। कितने भी अटेम्प्ट दे सकते हैं। टाइमली टेस्ट होता है, यानी सैनिक के मॉक टेस्ट की बात करें तो इसमें ढाई घंटे का समय, और नवोदय के मॉक टेस्ट की बात करूँ तो इसमें दो घंटे का आपको समय दिया जाता है, ठीक है। सिलेबस के अनुसार क्वेश्चन और रैंकिंग भी आएगी आपकी, जैसे 500 बच्चों ने टेस्ट दिया मॉक टेस्ट, तो आपकी रैंक क्या है आपको पता चलेगा, और सुधार करने की आवश्यकता है या फिर जो हम कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है। तो आप इनरोल कर सकते हैं और बहुत ही अच्छी ढंग से अपनी तैयारी को अंतिम मुकाम दे सकते हैं। कोर्स से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो six two six zero three double eight three six one पर कॉल करके आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। कूपन कोड लिख लीजिए alpha ten, A L P H A one zero, alpha ten coupon code apply करके आप कोर्स पर दस प्रतिशत की छूट पा सकते हैं। ये ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है क्लास सिक्स्थ और नाइन्थ के लिए, तो इसको आप डायरेक्ट देखिए, सर्च करके ज्वाइन कर लीजिए, या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा तो वहाँ से आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। कैसा लगा वीडियो आप सभी को कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है, और इससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट से रिलेटेड, रिजल्ट से रिलेटेड और साथ में फीस से रिलेटेड UP Sainik school के वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आता रहूँगा, ठीक है। फिर मिलते हैं इसी प्रकार के वीडियो के साथ। वीडियो को लाइक जरूर करना है, शेयर करना है दोस्तों के साथ, ताकि सभी को सही जानकारी मिल सके, ठीक है। मिलते हैं।